हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। आज हम शुरू कर रहे हैं vedprakashsharma द्वारा लिखा गया Vijay Vikas Series का मजेदार उपन्यास kranti ka devta का part two. Please like share subscribe my channel.
इतिहास इस बात का साक्षी है कि युग बदलते हैं। एक जमाने में भारत सोने की चिड़िया कहलाता था। युग बदलते हैं, नई नई सभ्यताएँ आती हैं। कभी तांबा सभ्यता आई, कभी पीतल सभ्यता। ठीक इसी प्रकार जैसे आज लोहे की सभ्यता है। धरती पर लोहा ही लोहा पाया जाता है। इसी प्रकार आज से पचास हजार वर्ष पूर्व स्वर्ण सभ्यता का युग था। यह महल उसी स्वर्ण सभ्यता का प्रतीक है। आज जिस प्रकार लोह सभ्यता में बेशुमार लोहा पाया जाता है, उसी प्रकार स्वर्ण सभ्यता के समय बेशुमार सोना पाया जाता था। किसी भी वस्तु की जब अधिकता हो जाती है तो उसका महत्व घट जाता है। इसी प्रकार स्वर्ण युग में सोने का महत्व इतना नहीं था जितना आज है, लेकिन उस युग के व्यक्तियों ने यह अनुमान लगाया था आने वाले समय में स्वर्ण नाम की इस चमकीली धातु का अभाव हो जाएगा और इस धातु को पाने के लिए लोग तरसेंगे। कदाचित इसलिए उन्होंने ऐसे स्वर्ण महल निर्मित किए जो कि इस पीढ़ी को आश्चर्यचकित कर देते हैं। यह लिखने की तो आवश्यकता नहीं है इस युग में स्वर्ण का क्या महत्व है। जिस मूर्ति पर यह कागज रखा होगा वह मूर्ति भी बड़ी विचित्र है। तीन मिनट में वह अलग-अलग तीन देवताओं के दर्शन कराती है। प्रथम बार इस कमाल की चित्रकारी को देखकर मैं चकराया था, लेकिन जल्दी ही समझ गया कि हर पल वह आकृति अपना रूप क्यों बदलती है। खैर, यह सब यहाँ लिखने का कोई लाभ नहीं, लेकिन उस चित्रकार को मानना होगा जिसने उस मूर्ति का निर्माण किया है। अंत में केवल यही लिखकर इस पत्र को बंद करूंगा कि तुम गुलशनगढ़ की रक्षा करोगे। अच्छा, अब अलविदा। ठाकुर भानु प्रताप सिंह। विकास ने पूरा पत्र पढ़कर समाप्त किया। इस बीच कोई कुछ न बोला। सब ध्यान से पत्र में लिखे एक एक अक्षर को सुन रहे थे। यूं तो इस पत्र ने सबको आश्चर्यचकित कर दिया था, लेकिन पारो के मुखड़े पर तीव्र क्रोध की रेखाएं खींची हुई थी। कदाचित यह जानकर कि अजय और रैना की जुड़वा बहन को गायब करने वाला उसका भाई जबर सिंह था। तो प्यारे दिल जले, ये है लफड़ा।
सन्नाटा तोड़ने का श्रेय पुनः विजय को मिला। इसका मतलब यह हुआ विजय कि मिस्टर बॉन्ड इत्यादि इस स्वर्ण महल को प्राप्त करना चाहते हैं। अल्फासे ने विजय की ओर देखते हुए कहा, मतलब तो बेशक यही है लूमड़ भाई। विजय बोला, लेकिन ये एकदम गलत है। क्या मतलब? अभय सिंह के अतिरिक्त विकास ठाकुर साहब, रैना, ब्लैक बॉय, गुलफाम इत्यादि सभी चौंक पड़े। किसी की समझ में नहीं आया कि विजय आखिर कहना क्या चाहता है। मतलब समझने के चक्कर में ही तो हम बूढ़े हो गए मियाँ। विजय किसी बुजुर्ग की बाती बोला। विजय, ठाकुर निर्भय सिंह कठोर स्वर में बोले, तुम आखिर कहना क्या चाहते हो? अजी हमारी क्या मजाल जो कुछ कहने की गुस्ताखी करें। विजय अपने ही मूड में बोला, वो तो kranti ka devta की आज्ञा से हम कुछ कहने के लिए उपस्थित हुए हैं और कहना यह है कि भानु प्रताप ने जो भी कुछ लिखा है एकदम सच है, मगर दिक्कत यह है कि इसे लिखने में थोड़ा गच्चा खा गए। तुम आखिर कहना क्या चाहते हो विजय बेटे? इस बार पारो बोली, केवल वही जो हमसे kranti ka devta ने कहा है। क्या कहा है? सबने एक साथ प्रश्न किया। केवल ये कि इन तीनों राष्ट्रों ने गुलशनगढ़ पर उस स्वर्ण महल के कारण आक्रमण नहीं किया है, बल्कि किसी और विशेष कारण से आक्रमण किया है। यह ठीक है कि भानु प्रताप ये समझते थे कि हमला इस स्वर्ण महल के कारण हुआ है, इसमें उनकी गलती भी नहीं थी। उनके स्थान पर अगर अन्य कोई भी होता तो वह भी यही समझता। भानु प्रताप की नज़रों में क्योंकि गुलशनगढ़ में उस स्वर्ण महल से अधिक कीमती और महत्वपूर्ण वस्तु अन्य कोई नहीं थी, इसलिए वे ठीक ही समझते थे। परंतु अब यह बात स्पष्ट हो चुकी है कि हमला स्वर्ण महल के कारण नहीं, बल्कि उससे भी अधिक महत्वपूर्ण वस्तु जो कि गुलशनगढ़ की धरती पर ही मौजूद है, उसके चक्कर में हुआ है। सुनकर अभय सिंह के अतिरिक्त सबकी आंखें आश्चर्य में फैल गई। स्वर्ण महल से भी कीमती वस्तु, स्वर्ण महल से अधिक महत्वपूर्ण वस्तु, लेकिन ऐसी वस्तु क्या हो सकती है? सबने एक साथ प्रश्न किया। आर्यों से भी प्राचीन पांच ग्रंथ, विजय ने कहा। ये पांचों ग्रंथ हस्तलिखित अर्थात पांडुलिपियां हैं। इस बात को कम शब्दों में केवल वेदों का उदाहरण देकर ही समझाया जा सकता है। आज विश्व का थोड़ा सा भी बुद्धिजीवी व्यक्ति यह जानता है कि वेदों की क्या वैल्यू है और उन वेदों का महत्व केवल इसी बात की कल्पना से समझा जा सकता है कि वे पांचों ग्रंथ वेदों से भी प्राचीन है।
साथ ही उससे अधिक महत्वपूर्ण हैं। उनमें से एक ग्रंथ के दोहे में वैज्ञानिक फार्मूला है। उन्हीं ग्रंथों के चक्कर में इन तीन देशों ने गुलशनगढ़ पर हमला किया है। यहाँ तुम थोड़ा सा धोखा खा रहे हो विजय, बीच में बोले अभय सिंह। तो अब आप ही बता दो, विजय ने मुस्कुराकर कहा। यह ठीक है कि ये ग्रंथ स्वर्ण महल से कुछ ही नहीं बल्कि बहुत अधिक महत्वपूर्ण है, अभय सिंह ने बताया। लेकिन यह गलत है कि तीनों देशों ने ग्रंथों के चक्कर में ही आक्रमण किया है। वास्तविकता यह है कि ग्रंथों के चक्कर में केवल जेम्स बॉन्ड और ग्रिफिथ को अर्थात ग्रंथों के विषय में जानकारी केवल इंग्लैंड को है। अन्य को केवल यह पता है कि गुलशनगढ़ में कहीं स्वर्ण महल है। इसका सीधा मतलब है कि माइक और फुचिंग यहाँ केवल स्वर्ण महल के चक्कर में आए हैं। जेम्स बॉन्ड स्वर्ण महल में कम और ग्रंथों में ज़्यादा दिलचस्पी ले रहा है। जेम्स बॉन्ड ने कई बार मुझे पकड़ा। अकेले में यातना देकर वह हमेशा यही पूछने की कोशिश करता था कि ग्रंथ कहाँ है, किंतु जब उसके साथ माइक और फुचिंग होते थे तो वह स्वर्ण महल की बात करता। उसकी बातें सुनकर मैं खुद चकराया था कि स्वर्ण महल के विषय में मैं खुद कुछ नहीं जानता था, लेकिन ग्रंथों के विषय में इंग्लैंड को पता कैसे लगा? प्रश्न विकास ने किया। जबर सिंह द्वारा। अभय सिंह एकदम बोले। जबर सिंह का नाम आते ही पारो के कान खड़े हो गए। वह एकदम बोली, जबर भैया, मैं ठीक कह रहा हूँ माँ, अभय सिंह ने कहा। प्रतिशोध लेने के लिए जबर मामा ने इंग्लैंड को इन ग्रंथों की खबर दी। कहने के पश्चात अभय सिंह ने संक्षिप्त में वह यह सब उन्हें बता दिया जो जबर सिंह ने जेम्स बॉन्ड को बताया था। असलियत यह थी कि मैं खुद नहीं जान पाया कि ग्रंथ कहाँ है। अभय सिंह ने आगे कहा, मुझे अभी उस दोहे की अंतिम पंक्ति का मतलब और जानना था। इसका मतलब यह हुआ कि ग्रंथों के चक्कर में केवल बॉन्ड और ग्रिफिथ है, अब उनमें क्रीमिया को भी शामिल किया गया है। अभय सिंह ने बताया। जेम्स बॉन्ड क्योंकि यह जान गया है कि मैं उन ग्रंथों का पता लगाने में सफल हो गया हूँ, इसलिए वह अपना काम तेजी से करना चाहता है। क्रीमिया उसकी विश्वसनीय साथी है। बॉन्ड पर वह अपनी जान छिड़कती है। इंग्लैंड को वह अपना वतन समझती है, इसलिए वह बॉन्ड का साथ देने के लिए हर समय तैयार है। बॉन्ड के प्यार में वह अंधी है कि मिस्टर अल्फासे द्वारा चली गई चाल भी बॉन्ड के पास जाते ही उसने बता दी।
मिस्टर अल्फासे ने उसे धमकी दी थी कि उसने अगर धोखा किया तो वह उसे मार देगा, किंतु उसने इस धमकी की जरा भी परवाह नहीं की और बॉन्ड को सब कुछ बताकर गणपत सिंह को गिरफ्तार करवा दिया। अपना प्लान सफल बनाने के लिए बॉन्ड को ग्रिफिथ के अतिरिक्त एक अन्य विश्वसनीय साथी की आवश्यकता थी। अपनी इसी आवश्यकता को पूर्ण करने के लिए उसने क्रीमिया को भी सब कुछ बता दिया। किंतु ये सब कुछ तुम्हें कैसे मालूम हुआ? निर्भय सिंह ने प्रश्न किया। अभय सिंह बोले, kranti ka devta ने बताया है। उनका कथन यह है कि उन्होंने खुद अपने कानों से यह सब क्रीमिया को बताते सुना है और आंखों से देखा है। kranti ka devta की पहुंच महल तक है और महल में क्या हो रहा है वह सब पता रखते हैं। उन्होंने मुझे बताया है कि जेम्स बॉन्ड क्रीमिया को यह सब बताने के बाद धीरे धीरे उसके कान में कुछ कहने लगा था। उन्होंने कहा है कि दूर होने के कारण यह न सुन सके कि बॉन्ड ने क्रीमिया के कान में क्या कहा, लेकिन यह जानना भी आवश्यक था। विकास ने कहा, यह सब जानने के लिए kranti ka devta ने एक प्लान बनाया। अभय सिंह ने बताया, kranti ka devta ने विकास के लिए यह आदेश दिया है कि वह आज ही किसी भी तरह क्रीमिया को महल से गायब कर दे। kranti ka devta बॉन्ड को यह चैलेंज दे चुका है कि विकास क्रीमिया को गायब कर देगा और अब यह कार्य और भी आवश्यक हो गया है क्योंकि हमें क्रीमिया से यह जानना है कि बॉन्ड ने उसके कान में क्या कहा था। लेकिन क्या क्रीमिया वास्तव में रैना की बहन है? यह प्रश्न गुलफाम ने किया। अभी इसका कोई संतुष्टिपूर्ण उत्तर नहीं दिया जा सकता, अभय सिंह ने कहा। सूरत मिलने के कारण अभी केवल यह संभावना ही व्यक्त की जा सकती है। वैसे मिस्टर विकास, आप उसे यहाँ ले आएं तो यह पता लग सकता है कि उसे बताया जाएगा कि वह रैना की बहन है। वह बॉन्ड का नहीं, क्रांतिकारियों का साथ दे। लेकिन यह कैसे कहा जा सकता है कि वह हमारे कथन पर विश्वास कर लेगी? ब्लैक बॉय ने कहा, यह भी तो संभव है कि वह यह समझे कि हम उसे झूठे जाल में फंसा रहे हैं। यह बात की बात है, निर्भय सिंह ने कहा। kranti ka devta के आदेश के मुताबिक सबसे पहले विकास को क्रीमिया का अपहरण करके यहाँ लाना है।
और वे ग्रंथ कहाँ हैं? प्रश्न अल्फासे ने किया। यह रहस्य अभी तक या तो मैंने जाना है या kranti ka devta ने। अभय सिंह बोले, और kranti ka devta का आदेश है कि अभी यह किसी को नहीं बताया जाएगा कि वे ग्रंथ कहाँ हैं। लूमड़ मियाँ, अगर तुम्हें बता दिया तो तुम ही ग्रंथ लेकर साफ हो लोगे। विजय ने व्यंग कसा। अल्फासे केवल मुस्कुराकर रह गया। लेकिन यह तो बताया जा सकता है कि ग्रंथों का पता कैसे लगा? रैना ने प्रश्न किया। स्वर्ण लेख पर अंकित उस दोहे द्वारा, अभय सिंह ने बताया। वह दोहा ठीक उसी प्रकार मैंने कागज पर उतार लिया था। जैसे ही मैं उस दोहे का पूरा मतलब समझा, मुझे पता लग गया कि ग्रंथ कहाँ है। उस दोहे की प्रथम पंक्ति में लिखा था कि वे पांच ग्रंथ छह बजकर पच्चीस मिनट पर मिलेंगे। जब दूसरी पंक्ति का मतलब समझा, तब सब कुछ मुझे खुद ही पता लग गया। उस दोहे में लिखा था कि एक माह में आठ दिन शाम को छह बजकर पच्चीस मिनट पर सूर्य और चंद्रमा आमने सामने होते हैं। इस समय उसकी समस्त किरणें एक दूसरे को काटती हुई होती है। उसमें लिखा था कि सूर्य और चंद्रमा की मात्र एक एक किरण ऐसी होती है जो एक दूसरे को काटती नहीं, बल्कि एक दूसरे की ओर चढ़ती हुई ठीक छह पच्चीस पर एक दूसरे से मिलती हैं और पल भर के लिए उनके पॉइंट आपस में टकराते हैं और पुनः अपने अपने ग्रह में समाहित वापस लौट पड़ती हैं। दोहे में यह भी लिखा था कि जहाँ ये दोनों किरणें आपस में मिलेंगी वहीं वे ग्रंथ रखे हैं और मैं उस स्थान का पता लगा चुका हूँ। इसका मतलब महीने में आठों दिन ये किरणें ठीक छह पच्चीस पर ही एक स्थान पर मिलती हैं। निर्भय बोले, यह प्रकृति का नियम है भैया, अपरिवर्तीय नियम। कमाल तो यह है कि आधुनिक वैज्ञानिक जो विज्ञान में इतनी अधिक प्रगति कर चुके हैं, इन किरणों के विषय में कुछ भी नहीं जान पाए और प्राचीन वैज्ञानिक न केवल इन किरणों को जानते थे, बल्कि इन किरणों के मिलने के स्थान का अध्ययन करके वहाँ इतने महत्वपूर्ण ग्रंथ रख दिए। विकास ने कहा, यह हमें मानना होगा कि इस युग में विज्ञान चाहे जितना आगे बढ़ गया हो, लेकिन प्राचीन कालीन विज्ञान से हम अब भी पीछे हैं। वर्तमान युग में विज्ञान के जितने भी आविष्कार हैं, सब प्राचीन युग में थे, केवल रूप बदल गया है। अभय सिंह विकास का समर्थन करते हुए बोले। क्रीमिया ने आगे बढ़कर उस कोठरी का ताला खोला। क्रीमिया के इर्द गिर्द जेम्स बॉन्ड, माइक और ग्रिफिथ खड़े थे। माइक के संपूर्ण जिस्म पर पट्टियां बंधी हुई थी।
रिपी की उंगलियों में सफ़ेद पट्टी बंधी हुई थी। तीन राष्ट्रों के ये तीनों महान जासूस बुरी तरह भन्नाए हुए थे। दरवाज़ा खुलते ही चारों अंदर प्रविष्ट हुए। कमरे में इतना प्रकाश निसंदेह था कि एक दूसरे को अच्छी प्रकार से देखा जा सके। इस कमरे में एक बिस्तर था और बिस्तर पर भैरव प्रसाद लेटा हुआ था। उनके आवागमन पर वह खड़ा हो गया और उनकी ओर देखने लगा। चारों ही उसे खूंखार नज़रों से घूर रहे थे। तो तुम भूत प्रेत विशेषज्ञ हो, जेम्स बॉन्ड उसे घूरता हुआ व्यंग्यात्मक स्वर में गुर्राया। हमारे सैनिक तुम्हारी बेटी को उठा लाए थे। क्यों? तुमने विजय को ठाकुर राणा प्रताप क्यों बना दिया था? तुम गलत कह रहे हो, सब कुछ गलत। बुड्ढा भैरव प्रसाद अपने होठों पर विचित्र सी मुस्कान बिखेरता हुआ शांति के साथ बोला, यह ठीक है कि मैं भूत प्रेत विशेषज्ञ हूँ, लेकिन यह गलत है कि युवराज विजय स्वर्गवासी राणा प्रताप के पूर्व जन्म थे। यह भी गलत है कि मैंने उन्हें राणा प्रताप बना दिया। बूढ़े के बोलने के ढंग और उसकी स्पष्टवादिता पर एक बार को तो जेम्स बॉन्ड को ऐसा ताव आया कि वह उस बूढ़े का जबड़ा तोड़ दे, किंतु उसने खुद को संभाला और गुर्राया, तुमने ऐसा क्यों किया? तुमसे बड़ा बेवकूफ़ मैंने इस दुनिया में नहीं देखा। बूढ़ा उसी शांति और लापरवाही के अंदाज में बोला, इसका अनुमान तो कोई भी सरलता से लगा सकता है। गुलशनगढ़ मेरा वतन है, तुम विदेशी कुत्ते इसे गुलाम बनाना चाहते हो। कोई भी साहसी इंसान अपने वतन को गुलामी की बेड़ियों में नहीं देख सकता। अपने वतन को बचाने के लिए मैंने ऐसा किया। बॉन्ड ने तो खुद को संभाल लिया, किंतु माइक खुद को संभाल न सका। इतना जख्मी होने के बावजूद भी वह चीते की भांति झपटा और भैरव प्रसाद का गिरेबान पकड़कर गुर्राया, वतन की वफादारी तुम्हारा सिर कलम करा सकती है। गिरेबान छोड़ दो मिस्टर माइक। बिना उत्तेजित हुए उसी शांति के साथ भैरव प्रसाद बोला, मानना होगा कि तुम जेम्स बॉन्ड से भी बढ़कर बेवकूफ़ हो। तुम्हें मालूम होना चाहिए कि वतन पर मिटने वाले सिर कलम होने की परवाह नहीं किया करते, लेकिन तुम जैसे बूढ़े अपने जवान बेटे के सिर कलम होने की परवाह अवश्य करते हैं।
गुर्राते हुए बॉन्ड का हाथ बूढ़े भैरव प्रसाद की गर्दन पर जम गया। हल्के से चौंका भैरव प्रसाद, बोला, मेरा बेटा। हाँ बूढ़े, ग्रिफिथ गुर्राकर बोला, जेब्रा हमारी कैद में है, कब तक कैद में रखोगे? भैरव प्रसाद उसी प्रकार बोला, वैसे तुम अधिक दिन के मेहमान नहीं हो। अगर हमारा कहना नहीं मानोगे भैरव प्रसाद तो तुम्हारे सामने जेब्रा का कत्ल कर दिया जाएगा। बॉन्ड ने कहा, क्या मनवाना चाहते हो? भैरव प्रसाद ने कहा, अगर तुमने विजय को राणा प्रताप नहीं बनाया तो यह सब क्या था जो हमने अपनी आंखों से देखा? जेम्स बॉन्ड ने प्रश्न किया, उस कमरे में जिसमें तुम ये सब कर रहे थे, खोपड़ियाँ कैसे नाच रही थी? उस शोले से आवाज़ कैसे आ रही थी? कब्रिस्तान में उन आत्माओं के चीखने की आवाज़ क्या था? इतना भयानक वातावरण तुमने कैसे तैयार किया था? जरूरी तो नहीं कि मैं यह सब तुम्हें बताऊं, भैरव प्रसाद उसी तरह बोला, किंतु क्योंकि यह सब जानने के बाद तुम कोई बहुत बड़ा तीर नहीं मार लोगे, इसलिए बताने में कोई नुकसान नहीं समझता। उस कमरे में आपकी आंखों के सामने मैं जो भी कुछ कर रहा था, असलियत यह है कि वह सब आप गलत देख रहे थे। कमरे में खोपड़ियों का तैरना, शोले से आवाज़ निकलना, कब्रिस्तान में गूंजने वाली आत्माओं की आवाज़ इत्यादि वहाँ कुछ भी नहीं हो रहा था। हो रहा था तो केवल इतना कि मैं वहाँ बैठा हुआ अपना काम कर रहा था। मिस्टर विजय आराम से उसी स्थान पर लेटे थे। आपने जो देखा कि युवराज विजय उठे और खुद को चीख चीख कर राणा प्रताप बताने लगे, वह सब एकदम गलत था। यानी आप वह सब कुछ देख रहे थे जो मैं आपको दिखाना चाह रहा था, लेकिन हो कुछ नहीं रहा था। तुम यह क्या ऊट पटांग बक रहे हो? माइक गुर्राया, जो वहाँ हो नहीं रहा था वह हम देख कैसे रहे थे? इस काम को आंखों का धोखा कहा जाता है मिस्टर माइक, भैरव प्रसाद ने बताया। हिप्नोटिज्म हिप्नोटिज्म की विद्या द्वारा आंखों को धोखा दिया जाता है। तुमने कई जादूगरों के जादू देखे होंगे। एक रुपए के नोट को जादूगर सौ का नोट बना देते हैं, फिर आपके हाथ में थमाकर उसे गायब भी कर देते हैं। कई बार जादू के खेल में तुमने देखा होगा कि जादूगर अगर यह घोषणा करता है कि वह एक बजे प्रोग्राम शुरू करेगा और दर्शक एक बजे आ जाते हैं, परंतु जादूगर तीन बजे तक नहीं आता।
इस पर दर्शक हंगामा खड़ा कर देते हैं। तब जादूगर स्टेज पर आकर कहता है, आपने इतना हंगामा क्यों खड़ा कर रखा है? तब दर्शकों में से कोई आदमी उसके लेट होने की शिकायत करता है। इस पर जादूगर कहता है, आपको गलत फहमी है, मैं ठीक समय पर आया हूँ, एक मिनट लेट नहीं हूँ। आपको विश्वास नहीं है तो आप समय देख सकते हैं। इस पर वह व्यक्ति चौंक कर घड़ी देखता है तो पता चलता है कि वे घड़ियाँ जो अभी तक तीन बजा रही थी, एक बजा रही है। दर्शकों की सिट्टी पिट्टी गुम हो जाती है। तब जादूगर की आवाज़ गूंजती है, यह था मेरा पहला आइटम। उसके बाद जादूगर पुनः घड़ी देखने को कहता है तो घड़ियाँ बाकायदा तीन बजाती पाई जाती हैं। यह सब क्या है? केवल नज़र का धोखा, हिप्नोटाइज का कमाल। उस समय हर दर्शक जादूगर के हिप्नोटाइज के अधीन होता है। भैरव प्रसाद बोलता जा रहा था, इसी प्रकार से आपने जादू देखा होगा। उस जादूगर का प्रत्येक शो 20 मिनट का होता है। इन 20 मिनटों में हर दर्शक खुद को एक सुंदर लड़की के साथ किसी पार्क में देखता है। हर दर्शक करीब एक सा दृश्य देखता है। केवल इतना अंतर होता है कि हर व्यक्ति उस लड़की के साथ खुद को देखता है। 20 मिनट के पश्चात जब प्रोग्राम समाप्त होता है तो सब खुद को उसी हॉल में पाते हैं जहां वे 20 मिनट पूर्व प्रोग्राम देखने आए थे। देखते हैं स्टेज पर जादूगर मुस्कुरा रहा है। यह क्या है? केवल आंख का धोखा, हिप्नोटाइज का कमाल। होता कुछ भी नहीं है, लेकिन हर दर्शक वह देखता है जो जादूगर दिखाना चाहता है। बस वैसा ही खेल आपने उस दिन कमरे में देखा था। अगर वे जादूगर वास्तव में एक के नोट को सौ का कर दें तो दुनिया के सबसे धनवान व्यक्ति हों, लेकिन नहीं होते, क्योंकि सौ का नोट बनता नहीं है। वह हिप्नोटाइज की शक्ति द्वारा आपकी आंखों को धोखा देखने धोखा देने में सफल हो जाता है। इसी तरह के धोखे में आप तीनों महान जासूस आए। कमरे में हुआ कुछ भी नहीं था। आप लोगों ने केवल वह देखा जो मैं आपको दिखाना चाहता था। असलियत यह है कि मैं भी उन्हीं जादूगरों में से एक छोटा सा जादूगर हूँ। सुनकर माइक बॉन्ड ग्रिफिक और क्रीमिया चमत्कारी रह गए। वास्तव में वे ऐसे खेलों के विषय में जानते तो थे, परंतु यह तो उन्होंने स्वप्न में भी नहीं सोचा था कि भैरव प्रसाद इतने साधारण तरीके से उन्हें धोखा दे रहा है।
क्रीमिया उस बुड्ढे को घूर रही थी। एकाएक बोली, क्या इस समय तुम हमारी घड़ी का टाइम बदल सकते हो? क्या बज रहा है? भैरव प्रसाद ने प्रश्न किया। नो, घड़ी देखते हुए ग्रिफिथ ने कहा। तुम्हारी घड़ी में क्या बजा है? भैरव प्रसाद ने क्रीमिया से कहा। सात, क्रीमिया ने घड़ी देखकर कहा। इस बीच ग्रिफिथ का दिमाग क्रीमिया की ओर गया था। उसने भैरव प्रसाद की ओर देखते हुए कहा, लेकिन मेरी घड़ी में नौ बजे हैं, तुमने गलत देखा है। भैरव प्रसाद मुस्कुराकर बोला, फिर देखो। और अपनी घड़ी में सात बजते देखकर ग्रिफिथ चमत्कृत रह गया। उसे मानना पड़ा कि भैरव प्रसाद जो कुछ कह रहा है वह ठीक है। जेम्स बॉन्ड ने भैरव प्रसाद को घूरा और गुर्राया, लेकिन तुमने यह सब किसके कहने पर किया? kranti ka devta के। भैरव प्रसाद ने एकदम जवाब दिया। उसके उत्तर पर चारों की दृष्टियां आपस में मिली। हर दृष्टि में केवल एक ही तथ्य था, ये kranti ka devta है क्या चीज? एक समय में वह क्या-क्या कर रहा है। बॉन्ड को ऐसा लगा कि अगर दो चार बार उसने ये शब्द और सुन लिया तो वह पागल हो जाएगा। हर महत्वपूर्ण घटना के पीछे kranti ka devta का हाथ पाया जा रहा था। कौन kranti ka devta? मेरे विचार से यह रहस्य kranti ka devta के अतिरिक्त कोई नहीं जानता। भैरव प्रसाद बोला, वह हमेशा सुनहरे नकाब में रहता है। मुझे लगता है जब से तुमने हमारी धरती पर अत्याचार शुरू किए हैं, खुद उसने तब से अपनी सूरत नहीं देखी होगी। यानी वह नकाब में रहता है। बेशक तुमसे कहाँ और कैसे मिला? उनके पवित्र कदम मेरी झोपड़ी में ही पड़े थे। भैरव प्रसाद इस प्रकार बोला, मानो भगवान उसकी झोपड़ी में आए हो। वे मेरे पास नकाब पहनकर आए थे और उन्होंने कहा था कि हमारा देश गुलशनगढ़ खतरे में है, मेरी सहायता से विदेशियों को यहाँ से भगाया जा सकता है। मेरे दिल में तो पहले से ही देश प्रेम के शोले भड़क रहे थे। मैं सहर्ष तैयार हो गया। उसके बाद मैंने वही किया जो उन्होंने कहा। उन्होंने क्या कहा था? ग्रिफिथ ने पूछा। उन्होंने मुझे सारी बातें बताई और कहा कि राजनगर से युवराज विजय और उनके दोस्त आ रहे हैं। उन्होंने मुझे युवराज विजय का एक फोटो दिखाया और कहा कि जिस समय उनका आदमी कहे मैं अपनी बेटी को उठा लिए जाने का बहाना लेकर महल के बाहर पहुंच जाऊं। उनका आदमी मेरे साथ झोपड़ी में ही था। मुझे बता दिया गया था कि जिस समय मुझे वहां भेजा जाएगा उसी समय युवराज विजय को राणा प्रताप का दूसरा जन्म कहना है।
और बाद में अपनी विद्या द्वारा आप लोगों के सामने यह साबित करना है। मैंने बड़े आराम से वह सब कर दिया। वह व्यक्ति कौन था जिसने तुम्हें ऐन वक्त पर महल के बाहर भेजा था? प्रश्न बॉन्ड ने किया। वह नकाब में था, भैरव प्रसाद ने कहा, इसलिए मैं उसका नाम बताने में असमर्थ हूँ। उत्तर सुनकर चारों बूढ़े का चेहरा ताकते रह गए। बूढ़े भैरव प्रसाद ने सब कुछ इस प्रकार बता दिया था, मानो कोई खास बात न हो। उसे बुरी तरह घूरता हुआ जेम्स बॉन्ड बोला, तुम्हें मालूम है कि तुमने हमसे दुश्मनी मोल ली है? यह बात तो बेवकूफ़ भी समझ सकता है। भैरव प्रसाद बिना प्रभावित हुए बोला, इसकी सजा जानते हो? माइक गुर्राया, मौत से बढ़कर नहीं हो सकती। भैरव प्रसाद ने एक टुक जवाब दिया, बूढ़े पिता के सामने अपने बेटे का कत्ल करना बूढ़े पिता की मौत से बढ़कर सजा है। ग्रिफिथ आगे बढ़कर खतरनाक स्वर में बोला, या तो तुम हमारे आदेश के मुताबिक कार्य करोगे, अन्यथा मेरे बेटे का क्या जुर्म है? केवल इतना कि वह तुम्हारा बेटा है। माइक ने कहना चाहा, लेकिन तभी बॉन्ड ने उसके कंधे पर हाथ रखा और चुप होने का संकेत करके भैरव प्रसाद से बोला, मौत के विषय में कहना आसान है भैरव प्रसाद, लेकिन जब मौत सामने आती है तो बड़े बड़े कांप उठते हैं। कहते हुए जेम्स बॉन्ड ने अपनी जेब से चमचमाता हुआ एक चाकू निकाल लिया। देखकर भयभीत होने के स्थान पर मुस्कुरा दिया भैरव प्रसाद। अन्य तीनों चुपचाप बॉन्ड का चेहरा देख रहे थे। बॉन्ड का गोरा चिट्टा चेहरा क्रोध से लाल होता जा रहा था। उसके चेहरे पर बड़ी तेजी से परिवर्तन आ रहा था। एक ही पल में उसका चेहरा धधक कर भेड़िए जैसा हो गया। आंखें लाल हो चुकी थी। क्रीमिया तो बॉन्ड को देखकर कांप उठी। माइक और ग्रिफिथ उसके चेहरे को देख रहे थे। वे जानते थे कि बॉन्ड के इस रूप का मतलब क्या है। बोलो भैरव प्रसाद, भेड़िए के बाती गुर्राया बॉन्ड, तुम शायद जानते होंगे कि मेरा नाम जेम्स बॉन्ड है। दुनिया जानती है कि बॉन्ड के पास रहम नाम की कोई वस्तु नहीं है। बोलो, बेरहम मौत से मुक्ति चाहते हो या वतन? हर समझदार आदमी एक ही जवाब देगा। भैरव प्रसाद दृढ़ स्वर में बोला, वतन। एक पल का भी विलंब किए बिना बॉन्ड का चाकू वाला हाथ हवा में लहराया और पलक झपकते ही भैरव प्रसाद की बूढ़ी आंखों में घुस गया। आंख फूट गई। भैरव प्रसाद की चीख से कमरा दहल उठा। खून का फव्वारा उछला और जेम्स बॉन्ड का चेहरा लहूलुहान हो गया। माइक और ग्रिफिथ आराम से खड़े थे।
जबकि ये बेरहमी देखकर क्रीमिया का दिल कांप उठा था। उसके जबड़े पर घृणात्मक भाव आए थे, लेकिन एक बॉन्ड था जो कि उसकी आंख में घसे हुए चाकू को उसी गड्ढे में घुसा दिया। भैरव प्रसाद बुरी तरह चीख पड़ा। बड़ी तेजी से जेम्स बॉन्ड ने चाकू खींचा और बोला, तुम भी देखो क्रीमिया, विकास से डरना छोड़ दो। बेरहमी केवल वही नहीं जानता, बॉन्ड भी जानता है। कहते हुए बॉन्ड ने धनाक से चाकू उसकी दूसरी आंख में ठूस दिया। भैरव प्रसाद बुरी तरह चीख कर अंधा हो गया। बॉन्ड ने एक बार चाकू उसकी आंख में घुमाया और बोला, तुम कहते थे ना भैरव प्रसाद, मौत से बढ़कर कोई सजा नहीं है। अब देखो यह सजा कैसी है। अब मैं अपने हर दुश्मन का यही हाल करूंगा। यह उसका जवाब है बेरो, जो उस लड़के ने फुचिंग के साथ किया, जो ग्रिफिक और माइक के साथ किया। अगर तुम्हें यह लड़का मिले बेरो, जिसे विकास कहते हैं, तो कहना कि बॉन्ड बेरहमी का जवाब बेरहमी से देगा। वो भला कल परसों का लड़का बॉन्ड से ज़्यादा बेरहम नहीं हो सकता। कहते हुए बॉन्ड ने भैरव प्रसाद की नाक काट ली। भैरव प्रसाद बुरी तरह चीख पड़ा था। चीखते हुए भैरव प्रसाद के जबड़े पर बॉन्ड ने एक लात मारी। अंधा भैरव प्रसाद चीखता हुआ फर्श पर जा गिरा। बॉन्ड माइक की ओर तेजी से घूमा और बोला, अपने कलेजे पत्थर कर लो दोस्त, बेरहमी का जवाब इसी तरह से दिया जाएगा। वतन पर मिटने वालों का यही अंजाम होगा। इसी अवस्था में इसे गुलशनगढ़ की सड़कों पर छोड़ दिया जाएगा। वे सब बॉन्ड का धधकता हुआ चेहरा देख रहे थे। हेलो हेलो, वह इंसान तेजी के साथ अपने घड़ी रूपी ट्रांसमीटर पर झुककर धीमे परंतु जल्दी जल्दी बोला। काफ़ी जल्दी ही उसे संबंध मिल भी गया। दूसरी ओर से आवाज़ उभरी, hello hello, Bond here, Bond here, yes sir, I am Norway speaking. वह उसी प्रकार धीमे से बोला, आपको मालूम होगा कि ग्रिफिथ के मेकअप में किसी इंसान ने शिविर पर हमला किया था। वह सारे कैदियों को रेलगाड़ी के जरिए पहाड़ियों के नीचे से अपने अड्डे पर ले आया है। मैं खुद भी उस समय उन्हीं के अड्डे से बोल रहा हूँ। मैं आपको पता देता हूँ, तुरंत हमला कर दीजिए। नहीं नार्वे, दूसरी ओर से बॉन्ड का स्वर उभरा, हमें जल्दबाजी में कुछ नहीं करना है। तुम पहले उनके बीच रहकर यह पता लगाने की चेष्टा करो कि वह स्वर्ण महल कहाँ है। मुझे रिपोर्ट देते रहो।
ओके सर, नार्वे ने कहा। और सुनो, जेम्स बॉन्ड को जैसे एकदम कुछ याद आया। मेरे ख्याल से उन लोगों ने जबर सिंह को कैद कर लिया है। तुम यह पता लगाने की चेष्टा करो कि जबर सिंह को कहाँ रखा गया है। मैं जानता हूँ सर, कमाल है सर कि सारे गुलशनगढ़ के नीचे सुरंगों का चकित कर देने वाला जाल है। उस समय मैं एक सुरंग में ही था जब एक मोड़ के कदमों की आहट आई। मैंने खुद को अंधेरे में छुपा लिया। मैंने खुद देखा है, विजय गुलफाम और अभय सिंह एक साथ थे। बेहोश जबर सिंह गुलफाम के कंधों पर था। मुझे मालूम है कि वह कहाँ कैद है। वेरी गुड, बॉन्ड जैसे प्रसन्नता से उछल पड़ा। सबसे पहले बस उसे आज़ाद करो। वह हमारे बहुत काम का आदमी है। उसे बता देना कि तुम जेम्स बॉन्ड के आदमी हो। तुम्हारे पास जो अंगूठी का ट्रांसमीटर है वह जबर को दे देना। उससे कहना कि जो भी सूचना उसे मिलती रहे वह अंगूठी के जरिए मुझ तक पहुंचाता रहे। ओके सर, उस अड्डे का पता दो, जेम्स बॉन्ड ने पूछा। गुलशनगढ़ में ये पहाड़ियाँ जिनके नीचे इनका अड्डा है, शाखा कहलाती है। इन पहाड़ियों में से कहीं से ही इनका रास्ता है। इस प्रकार नार्वे ने क्रांतिकारियों के इस अड्डे की पूर्ण जानकारी बॉन्ड को दे दी। बॉन्ड के आदेश पर उसने घड़ी रूपी ट्रांसमीटर ऑफ किया और सुरंग की दीवार की उस दरार से जिसमें वह अब तक खड़ा था, बाहर आ गया। सुरंग एकदम खाली पड़ी थी। उसने अपने दाएं बाएं देखा, फिर तेज कदमों के साथ एक और बढ़ गया। जल्दी ही वह सुरंग के कई मोड़ पार करके कोठरी के दरवाजे तक पहुंच गया। बिना एक भी क्षण व्यर्थ किए उसने जेब से एक रिवॉल्वर निकाला। दूसरी जेब से लंबा साइलेंसर निकालकर अभी वह फिट ही कर रहा था कि गैलरी कदमों की आहट से गूंज उठी। वह झपटकर दरवाजे और सुरंग के बीच वाले स्थान पर चिपक गया। अपने रिवॉल्वर पर वह साइलेंसर फिट कर चुका था। इस समय ज्यों-ज्यों कदमों की आहट करीब आती जा रही थी, त्यों-त्यों रिवॉल्वर पर उसकी पकड़ सख्त होती जा रही थी। जल्दी ही कदमों की आहट का वह मालिक दरवाजे के पास से गुजरा। इस समय एक स्याह नकाबपोश नार्वे के सामने था। उसकी पीठ नार्वे के सामने थी और वह तेज कदमों के साथ निरंतर दूर होता जा रहा था। अचानक नार्वे के दिमाग में एक प्लान आया। उसने रिवॉल्वर सीधा किया और पिट एक हल्की सी आवाज़ के साथ गोली नकाबपोश के भेजे में समा गई। नकाबपोश को चीखने का अवसर भी नहीं मिला और वह वहीं सुरंग में लुढ़क कर ढेर हो गया।
रिवाल्वर संभालकर तेजी से नार्वे उसकी ओर बढ़ा। नकाबपोश निश्चल पड़ा था। करीब पहुंचकर नार्वे ने उसके शरीर में एक ठोकर मारी। मुंह के बल पड़ा हुआ मृतक नकाबपोश एकदम चित हो गया। नंबर पंद्रह। काले लिबास पर लिखे चमकीले अक्षरों को नार्वे ने होठों ही होठों में पढ़ा। एक झटके के साथ झुककर उसने पंद्रह नंबर का नकाब नोच लिया। नकाब हटते ही वह चौंक कर पीछे हट गया। राधा, वह बुदबुदा उठा। उसके जेहन में आया तो क्या नारियां भी देश को आज़ाद कराने के लिए कटिबद्ध है? कदाचित उसे यह अनुमान नहीं था कि नकाब के पीछे कोई नारी मुखड़ा निकलेगा। उसने शायद किसी पुरुष की कल्पना की थी। वह राधा को जानता था, जानता था कि राधा रमणी वहां के राजा अभय सिंह की माता है, परंतु इस सोच विचार में उसने अधिक समय व्यर्थ नहीं किया। राधा के मृत जिस्म को उठाकर कंधे पर डाला और तेजी के साथ उस द्वार की ओर बढ़ गया। उसके बाद पंद्रह मिनट पश्चात जब वह दरार से बाहर आया तो पंद्रह नंबर बना हुआ था। राधा के मृत जिस्म को वह दरार में ही छोड़ आया था। जल्दी ही वह पुनः उसी कमरे में पहुंच गया। बिना एक भी क्षण व्यर्थ किए बिना उसने अपने साइलेंसर युक्त रिवॉल्वर से फायर करके कोठरी का लॉक तोड़ दिया। कोठरी के अंदर अंधकार था। उसने एक नन्ही सी टॉर्च रोशन कर दी। कुछ पत्थरों पर नृत्य करता हुआ प्रकाश का दायरा जंजीरों में जकड़े हुए एक कैदी पर पड़ा। यह कैदी जबर सिंह के अतिरिक्त अन्य कोई नहीं था। इस समय वह टॉर्च की ओर देख रहा था, मतलब यह कि उसे होश आ चुका था। कौन कुत्ता है? जंजीरों में जकड़ा जबर सिंह गरजा। जोर से मत बोलो, नार्वे ने उसके निकट पहुंचकर धीमे स्वर में बोला, मैं जेम्स बॉन्ड का साथी तुम्हें इस कैद से मुक्त कराने आया हूँ। कहते हुए उसने जंजीरों पर फायर करने शुरू कर दिए। कुछ ही देर बाद आज़ाद जबर सिंह अवाक सा अपने मददगार को देख रहा था। नार्वे ने जल्दी से अपनी ट्रांसमीटर वाली अंगूठी उतारी और जबर को देता हुआ बोला, ये ट्रांसमीटर है, इसमें डबल ओ सेवन नंबर मिलाने से बॉन्ड से संबंध स्थापित हो जाएगा। तुम्हें यहाँ से जो सूचना मिले तुरंत इसके जरिए जेम्स बॉन्ड को भेज देना। अपनी मदद करने वालों के लिए जबर जान भी दे सकता है। जोश में जबर सिंह बोला और नार्वे का कंधा थपथपाता हुआ कहने लगा, लेकिन तुमने अपना चेहरा क्यों छिपा रखा है दोस्त? तुम हो कौन?
मेरा परिचय केवल नंबर पंद्रह है, नार्वे ने कहा। सतर्कता के साथ सुरंग के दाईं ओर जाना और सबसे पहले आवश्यक सूचनाएँ प्राप्त करके बॉन्ड तक पहुँचाने का प्रयास करना। यहाँ अधिकांश इंसान तुम्हें नकाब में मिलेंगे, लेकिन याद रखना, केवल नंबर पंद्रह ही तुम्हारा मददगार है, अन्य सब दुश्मन। इसी प्रकार वे कोठरी से बाहर आए। प्लान के मुताबिक जबर सिंह सुरंग में दाईं ओर बढ़ गया और नार्वे पंद्रह नंबर के रूप में बाईं ओर। इस समय नार्वे तेजी के साथ सुरंग में बढ़ रहा था। सुरंग में उसे अन्य कई भिन्न भिन्न नंबर के नकाबपोश मिले थे, परंतु न तो उनमें से किसी ने बात करने की चेष्टा की और न ही उसने किसी से। हर नकाबपोश तेजी में था। इससे नार्वे ने अंदाजा लगाया कि कोई कार्रवाई यहाँ तेजी से हो रही है। हर नकाबपोश जैसे बेहद व्यस्त था। शीघ्र ही वह एक हॉल में पहुँच गया। इस हॉल में काफी संख्या में नकाबपोश थे, लेकिन कोई भी नकाबपोश एक दूसरे से बात नहीं कर रहा था। नार्वे भी अन्य नकाबपोश के भांति ही चुपचाप हॉल में एक तरफ खड़ा हो गया। अभी अधिक समय नहीं गुजरा था कि हॉल में एक चमचमाते हुए सुनहरे लिबास में लिपटा एक इंसानी साया प्रकट हुआ। उसके सीने वाले बाग पर अंकित था, kranti ka devta। हर स्याह नकाबपोश आदर के साथ झुका। नार्वे भी सबका नार्वे ने भी सबका अनुसरण किया।
आज की कहानी बस यहीं तक। कहानी का अगला भाग जानने के लिए बने रहें मेरे साथ। अगर आपको यह नावेल पसंद आया हो तो please like, share, subscribe my channel.